नमस्कार, आप देख रहे हैं NWI और मैं हूँ आपके साथ सत्यम गौर। उत्तर प्रदेश के बांदा से एक ऐसी घटना सामने निकल कर आई जिसने सभी को झंझोर कर रख दिया। दरअसल उत्तर प्रदेश के बांदा में यमुना नदी में एक नाव पलट गई जिसमें चार लोगों की मौत हो गई, जबकि सत्रह लोग अभी भी लापता बताए जा रहे हैं। आखिर घटना क्यों हुई और नाव क्यों पलटी, इसकी वजह भी हम आपको इसी Video में बताएंगे। पहले हम आपको पूरी खबर बता देते हैं कि अभी तक क्या कुछ हुआ है। उत्तर प्रदेश के बांदा जिले के मरका क्षेत्र में फतेहपुर जिले के जर, जरौठी घाट जा रही एक नाव के बृहस्पतिवार को यमुना नदी में डूबने से चार लोगों की मौत हो गई है, जबकि सत्रह अन्य लोग लापता बताए जा रहे हैं। मिली जानकारी के अनुसार बांदा नाव दुर्घटना में लापता हुए लोगों को रेस्क्यू करने का काम जारी है। मौके पर एनडीआरएफ, एसडीआरएफ की टीमें लगी हैं और लगातार रेस्क्यू कर रही हैं। मरका कस्बे में यमुना नदी पार करते समय नाव पलटने से हादसा हुआ था और हादसे के दौरान करीब तीन दर्जन लोग इस नाव पर सवार थे, जिसमें से तेरह लोगों को रेस्क्यू कर लिया गया है और बचा लिया गया है, जबकि सत्रह लोग अभी भी लापता बताए जा रहे हैं। वहीं चार लोगों के शवों को भी पुलिस ने बरामद कर लिया है। वहीं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इस घटना पर शोक व्यक्त किया है। पुलिस अधीक्षक अभिनंदन ने बताया है कि तीस
देखिए, एक दुखद घटना हुई है जिसमें कि यहाँ हमारे जनपद से जो बगल के बॉर्डर जनपद फतेहपुर में नाव से लोगों का आवागमन होता है, तो उसी के दौरान आज एक नाव पलट गई और पलटने का कारण बताया जा रहा है काफ़ी तेज़ आज हवा चल रही है, तो उस वजह से डिसबैलेंस हुई और नाव पलट गई। अभी तक की जो जो जानकारी है उसके हिसाब से पंद्रह लोग सेफ तरीके से इसमें निकाल लिए गए हैं। सत्रह लोगों का अभी तक पता नहीं चल रहा है, जिनके बारे में सर्च टीमें लगी हुई हैं। तीन लोगों की डेड बॉडीज़ रिकवर कर ली गई हैं, जिसमें दो महिलाएँ हैं, एक बच्चा है। जो लोगों को हम लोगों ने रिकवर किया है उनको हम लोग अस्पताल में भिजवा के उनका इलाज करा रहे हैं, वो बिल्कुल स्टेबल हैं, ठीक हैं। एसडीआरएफ की टीम, एनडीआरएफ की टीम और लोकल जल पुलिस की टीम, ये तीनों आ रही हैं यहाँ पर, जल्द ही यहाँ पहुँच जाएंगी। रेस्क्यू ऑपरेशन बहुत बड़े पैमाने पर चल रहा है। सभी आला अधिकारी, मैं, डीएम साहब, सभी लोग यहाँ पर मौजूद हैं।
मरका थाना क्षेत्र के यमुना घाट से फतेहपुर जिले के जरौली घाट जा रही थी और तभी बीच जलधारा में हवा का झोंका आने से नाव डगमगा गई, यानी कि बैलेंस बिगड़ गया, इस वजह से नाव पलट गई। अभिनंदन ने आगे बताया है कि अब तक चार लोगों के शवों को नदी से बाहर निकाला जा चुका है और रेस्क्यू ऑपरेशन अभी भी जारी है। इसके साथ ही जो स्थानीय लोगों ने जानकारी दी है उनके अनुसार ये है कि नाव में क्षमता से अधिक लोग सवार थे और जो एक स्थान से दूसरे स्थान तक लिए जाए जा रहे थे।
स्थानीय लोगों के अनुसार ये बताया जा रहा है कि नाव में करीब 50 लोग सवार थे, 40 से 50 लोग। इस वजह से यह हादसा हुआ है। वहीं हादसे की वजह यह भी बताई जा रही है कि जब नाव बीच जलधारा में पहुंची तो हवा का झोंका इतनी तेज आया कि नाव का बैलेंस बिगड़ गया और नाव अचानक पलट गई, जिसमें से यह भी जानकारी सामने निकल कर आई, नाव पलटने के बाद करीब 15 लोगों ने अपनी तैर कर जान बचा ली, जबकि चार लोगों की मौत हो गई है। वहीं 17 लोग अभी भी लापता बताए जा रहे हैं, जिनको एनडीआरएफ, एसडीआरएफ की टीमें लगातार खोजने में जुटी हुई हैं। फिलहाल इस Video में अभी के लिए बस इतना ही। देखते रहिए NWI।